बिसमिल्ला रह्मान रहीम अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स जैसे कि आप जानते हैं प्रीवियस लिक्चर में हमने पड़ा था आइबूट रियल नंबर्स नेच्रल नंबर्स होल नंबर्स और इंटीजर स्टुडेवी विद्रीड अबूट एवन नंबर्स लिक्चर न नंबर्स कहते हैं रियल नंबर्स डिनोटेट बाई यह रियल नंबर्स को हम एसी डिनोट करते हैं जैसे कि हमने लिक्चा है एईज इक्वल टू एवन नंबर्स इक्वल टू जीरू टू फॉर सिक्स एट हर वो नंबर्स जो टू सी डिवाइट होता है हम उसी एवन नंब कहते है इसके बाद हमारे पास आता है यह odd numbers यह even number का मुकमल opposite है उलट है odd numbers are those numbers which are not divisible by two जो two से divide नहीं हो रहे है हम उसे odd numbers कहते है odd numbers are denoted by O and can be written as O is equal to O means odd number is equal to one three five seven nine eleven up to infinity इसके बाद हमारे पास है prime numbers ठीक है a number that is divisible by only a number that is divisible only by itself and one वो number जो सिर्फ दो number से divide होता हो एक itself अपने आप से और दूसरा one से वो number जो one और अपने आप से पर divisible होता है हम उसे prime numbers कहते हैं denoted by P prime numbers are denoted by P तो prime numbers में हमारे पास कौन कौन से number आते हैं two three five seven eleven thirteen seventeen nineteen up to infinity अब two जो है ना ये हमारे पास वाहिद ऐसा even number है जो prime है मतलब सारे number जो है उसमें सिर्फ एक number जो prime even है और prime भी है वो क्या है वो two है इसके इलावा जितनी numbers भी prime है वो सबके sub order है two एक ऐसा even number है जो हमारे पास prime है इसके इलावा जितनी numbers भी हमारे पास prime है वो सबके sub order है तो अब आप देख लें जैसा कि हमारे पास three है तो three के two divisors है एक one है और दूसरा three है तो यह हमारे पास prime number बन गया चूँकर किउनकि इसन के इसके सिर्फ दू divisors है एक one एक three इसी तरह आव नचीं चिक कर लें तो यह किन किन number सी divide होता है1 सी divide होता है और 19 सी divide होता है तो इसकी भी सिर्फ दू divisors है इसलिए ये भी प्राइम नंबर होगा है इसके बाद हमारे पास आते है 23, 29, 31, 37 and so on, 41 and so on up to infinity ठीक है तो ये हमारे पास होगा है प्राइम नंबर इसके बाद हमारे पास आता है rational number rational numbers are denoted by Q rational numbers are written in P by Q form ये division form में होते है P by Q form में होते है जहाँ पर Q is not equal to zero, Q will not be equal to zero rational number में हमारे पास दो qualities होते है rational numbers are repeating and terminating rational number हमारे पास repeating होते है और terminating होते है, repeating का क्या मतलब है example में देख ले, example के तोर पर हमारे पास है one by three, one को हम divide करते है तरी के साथ तो हमने यहाँ पर decimal point लगा लिया यहाँ इस decimal के जरीए zero आगए 33 is a nine, remainder one फिर decimal के जरीए हमारे पास zero आगए 33 is a nine, तो one by three का answer हमारे पास आगए 0.33333 तो ये 3333 जो है, ये हमारे पास क्या हो रहा है ये हमारे पास repeat हो रहा है तो one by three हमारे पास किस केटिगरी में आ गया repeating केटिगरी में आ गया तो ये बन गया हमारे पास rational number अब है repetition जो है ये ऐसा भी हो सकता है 0.345 sequence भी हमारे पास repeat हो सकता है ये हमारे पास ऐसा भी हो सकता है 1.56785678 5678 तो ये एक सीक्विश है 56785678 5678 जो बार बार रिपीट हो रहा है तो ये भी हमारे पास रेश्टल नंबर हो गया क्योंकि ये रिपीटिंग के केटिगरी में आ गया इसके बाद दूसरा जो केटिगरी है वो हमारे पास है टर्मिनेटिंग ये हमारे पास क्या है टर्मिनेटिंग वाले केटिगरी है तो टर्मिनेटिंग का मतलब है हतम होने वाला ठीक है तो यहाँ पर आप देख लिए 1.1 डिवाइड बाइ 5 यहाँ पर पॉइंट लग गया इसके साथ 0 अगया 5,2,10 तो 1.5 का अंसर हमारे पास आप लोगों ने सोना होगा दा मिसाल के तोर पर एक शफस है उसी टर्मिनेट किया गया हो जॉब से तो मतलब उसका जॉब वाही पर हतम हो गया है टर्मिनेटिंग तो 1.5 किस जिम्रे में आ गया किस केटिगरी में आ गया टर्मिनेटिंग नंबर पे तो ये हमारे पास वो नमबर जो repeating और terminating हो उसे हम क्या कहते है रेशनल नमबर कहते है इसके बाद हमारे पास last one है irrational number irrational number are denoted by q- ठीके रेशनल जो है वो q- से denote होते है और irrational किस चीज़ से होते है क्यों डेश से irrational जो है ये rational number की बिलकुल opposite है वो नमबर जो non repeating हो और non terminating हो जो ना repeat हो रही हो और ना terminate हो उसे हम क्या कहते है irrational number मिसाल के तोर पर non repeating ऐसा अंसर आजाए 345, 3456, 34567 तो यहाँ पर 3456, यहाँ पर 3456, यहाँ पर 34567 अब टू इंफिनिटी तो यह हमारे पास non repeating है इसमें एक sequence जो है वो repeat नहीं हो रहा बार बार इसलिए यह non repeating हो गया non terminating यह हमारे पास के 0.56781296023 अब टू इंफिनिटी यह जंप कर रहा है ठीक है एक नंबर जो है decimal point के बाद वो repeat भी नहीं हो रहा और हतम भी नहीं हो रहा यह 56781296023 अब टू इंफिनिटी यह non terminating है तो वो नंबर जो हमारे पास non repeating भी हो और non terminating भी हो हम उसे क्या कहते है irrational number तो यह continuation था lecture number one का lecture number two यह पर हमारे पास हतम हो गया real numbers का जो topic है इसके बाद हम self करेंगे exercises हो तो हमारे पास हमारे साथ रही रहिएगा अपना हयाल रखिए और खुश रहिए अब assalamualaikum